हाई फ्रेंज, वेल्कम टू और चैनल क्रेटिवन फ्रेंज, आज मैं आपको एक बहुत ही सिंपल डिजाइन बनाना सिखा रही हूँ पैटन, जो कि बहुत ही आसानी से आप स्वार, ब्लैंकेट, चिस भी चीज में इसे डालेंगे उसमें ही बहुत ही अच्छा लगेगा, कुशन कबर बैक्स जो भी आप बनाना चाहें, इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और यह सिंगल कलर में हैं, आप चाहें तो अपने हिसाब से डाल कलर, लाइट कलर, कोई भी कलर इस्तेमाल कर सकते हैं तो आए वीडियो शुरू करते हैं, इस तरह से मिलूँगी धागा, यहां से ऐसे रखेंगे, यहां से अंदर करेंगे, फिर ले लेंगे, इस तरह से, क्रोशिय हुक लेंगे, आराम से आए जाए, और यह क्रोशिय हुक हमारा 3.0 mm का है, फिर यहां से ले रेंगे, क्रोशि मफलर के लिए लेना है तो उसके हिसाब से चोड़ाई ले बलेंकेट के लिए लेना है तो उसके हिसाब से लेना है तो उसके हिसाब से दें घर में कोई स्वाल मफलर जो भी हो उससे माप ले और अपने हिसाब से इसको बना ले नहीं तो नेट पे गूगल पे बड़े आराम स से आपको माप मिल जाएगा इस तरह से लंबा चेन बना ले तो यहां इस तरह से मैंने बना लिया इसके बाद यहां से एक दो तीन चार पांच और छे इस चेन में हम यहां सिंगल क्रूशिया इस तरह से बनाएं यहां ऐसे फिर यहां एक दो तीन और नीचे भी यहां एक दो तीन चोड़ेंगे चौथे चेन में यहां सिंगल क्रूशिया बनाएंगे फिर एक दो तीन फिर यहां से एक दो तीन चौथे में सिंगल क्रूशिया बनाएंगे इस तरह से एक, दो, ती, एक, दो, तीन, चौथे में सिंगल क्रोश या, इसी तरह से यहां तक बना लूँ, तो यहां मैंने बना लिया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, एक और नमबर में बनेगा, ग्यारा, तो यहां कंपलीट हो गया, एक और का है, यहां से, एक चे, गूम जाएंगे, इसके अंदर, एक सिंगल क्रोश या, फिर यहां से, पसंदा लियें, और इसके अंदर, डबल क्रोश या बनाएंगे, एक, एक चे लेंगे, फिर, दूसरा, फिर एक चे, तीश्रा, फिर एक चेन, चौथा, फिर एक चेन, पांच वाँ, फिर एक चेन, छथा, यानि हमें छे बार यहां, एक, दो, ते, चार, पांच, छे, छे बार डबल क्रोश या बनाना है, और इसके अंदर में आके, यहां, शिंगल क्रोश या है, तो इस तरह से यह बन गया, फिर यहां से, इसके अंदर में, एक, एक चेन, दो, फिर एक चेन, तीन, फिर एक चेन, चार, एक चेन, पांच, एक चेन, छे, तो यहां होगे फिर से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, फिर इसके अंदर, एक सिंगल क्रोश या, तो इस तरह से यह बनती हुए जाएगा, फिर इसके अंदर, सेम तरीके से, यहां भी, फिर इक चेन, डबल क्रोश या, तिस तरीके से, यह पूरा लाइन हम, बना लेंगे, यहां था, तिस तरह से यह पूरा हुआ, और यहां हम, इसके अंदर में, एक सिंगल क्रोश या बनाएंगे, उसके बाद हम, इसके उपर भी एक बनाएंगे, यहां से हमें, लाइन सीधा कर लिया, यहां से, ति यह हम बना लिए, यहां, इस तरह, एक सिंगल, ति यह पूरी लाइन हो गई, अब यहां से, एक, दो, ती, चार, पांच, फिर यहां से गूम जाएंगे, और यहां से देखेंगे, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, ती, इसको छोड़ेंगे, इसके उपर, यहां से, इसको छोड़ेंगे, इसके उपर, सिंगल कुरूशिया, एक, दो, ती, और चार, फिर यहां से, एक, दो, छोड़ेंगे, इसके उपर, सिंगल कुरूशिया से, बुलनेंगे, इस तरह, फिर यहां से, एक, दो, ती, चार, फिर यहां आएंगे, फिर यहां से, फिर यहां से, एक, दो, ती, चार, फिर यहां, श्वारी फिर फिर यहां, वहने गलत जगा बनाया यहां, यहां हमने इसको छोड़ा, और इसके उपर बनाया, यह इसके लाइन पर, फिर यहां से, एक, दो, ती, चार, फिर यहां से, एक छोड़े, दो छोड़े, इसके उपर, फिर एक, दो, ती, चार, फिर यहां इसको छोड़े, यहां इसके छोड़े, इसके उपर बनेगे, फिर एक, दो, ती, चार, फिर यहां एक छोड़े, दो छोड़े, तीसरे के उपर, सिंगल क्रोशिया तो इस तरह से पूरा हम पूरा यहां तक बनाएंगे तो यहां मागे यहां से एक और दो दो लेंगे उसके बाद यहां से हम फंदा लेंगे और इसके उपर से यहां एक डबल क्रोशिया बनाएंगे यहां इस तरह से तीक्लियर होगी अच्छे से फिर यहां से एक चे सिंगल क्रोशिया और फिर यहां से हम बनाएंगे अपना द्रसाई एक एक चेंड दो फिर एक चेंड तीन एक चेंड चार एक चेंड पांच एक चेंड पांच छे इस तरह से वापस इसके उपर जाएं बन गया है फिर इसके अंदर सिंगल प्रोश है फिर वापस इसके अंदर एक एक चेंड दो फिर एक चेंड फिर ही तीसरा एक चेंड चौथा एक चेंड पांच वापस एक चेंड छटा हो गया फिर इसके बाद इसके अंदर एक एक दम सिंपल है एक से दो स्टेप में ये पूरा बन जाएगा ये पूरा बनने के बाद बहुत ही शुन्दर लगता है मैं इसको पूरा बनाके फिर डिजाइन आपको देवाँ सेम स्टेप जाएगा इसके बाद फिर ये ये वाला स्टेप रिपीट होगा फिर इसके बाद ये वाला जितना बड़ा आप बनाना चाहे जैकेट में ति ये बहुत ही प्रेटी लगता है जैकेट में चाहे समाज जैकेर बनाए चाहे विंटर जैकेट में तब गर्मी या पूरा बनाके आपको दिखाती हूँ तो फ्रेंड्स अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो वीडियो क लाइक से र कमेंट जरूर करें और चैनल में अगर पहली बार आये हो चैनल को सस्क्राइब करें थेंक यू